जे योगोर हाडू मेरे जितने भी साधक साधिक ये भाईवेन है सभी को मेरी तरब से प्रणाम श्यूकर हो मैं तांत्रिक शाइदास आज आप सब के सम्मुक्स एक साधक का केसे मंत्रशिद्धी उसने किया है वो अन्वब रखने जा रहा हूँ जो मेरे ही सिश्य है उसने केसे गुरु मंत्रशिद्धी किया आप सब को वो भी जानना जरूरी है और उसका क्या आखरी अनुभव क्या रहा वो भी देखना जरूरी है जबकि ये गुरु मंत्र सिद्धी था सेप उसका मंत्र सिद्धी हुआ है कोई सक्ति सिद्धी तो होगा नहीं इसमें तो केसा इसमें अनुभव रहता है फिर आगे इसको क्या करना चाहिए जब मैं गुरु हूँ उसका तो उसका गुरु मंत्र सिद्धी हुआ तो आगे रास्ता मैं दिखाऊंगा कि उसको करना क्या है उसका उर्जा में नापूंगा और उसकी जरूत को मैं समझूंगा क्या उसको भातिक शुक की जरूत है अभी या उसको कुछ और जरूरत है क्या वो सठकर्म सीखना चाता है क्या वो दूसरे दुनिया में दूसरे आयाम में जाना चाता है काया गवर्मन की जरीजे क्योंकि इसका जो पहला पड़ाव था इसने अच्छे से सुकून से पार कर लिया क्योंकि गुरु भक्ती ही सब कुस करवाता है चलिए पहले सादक हमारे से कब से जुड़े थे वो देखते है ये जो सादक थे हम से जुड़े थे जून अठरा दो होजार वाविस को पहले इन्होंने जीन सादना लिये थे ये सादक है तो इनका मन क्या जीन सादना तो हमसे ले लिये थे लेकिन जीन सादना इन्होंने किये नहीं इनका पहले बन ये हुआ कि गुरु जी मैं आप से फिर जी गुरु दिख्षा लेना चाहता हूँ और आप से शुरुवात से सब कुस सीखना चाहता हूँ तो हमने का ठीक है, जैसे आपकी इच्छा, फिर हमने उनको गुरु दिक्षा दिये, तो जो सब कुछ उनको सिखाये गया, कैसे गुरु मंत्र जाप किया जाता है, माला कैसे पकड़ते, इसमें देखिएगा हवन कैसे क्या करते है, सब कुछ, मंत्र जाप किस तरी किसे उच्छारण करना चाहिए, किस तरी किसे जपना चाहिए, उपांग्सु, मोखिक, या बाचिक जाप, मानसिक जाप, जो मानसिक और मोखिक कहलाते है, चलिए खेर, पहले इनकी जुबान से सुन ले थे, गुरुजी 21 दिन का इनका साधना था, गुरुमंत्र साधना, गुरुजी आज हमारा साधना का 21 बादीन है, फिर परशुका मेंसे जाया था, प्रणाम गुरुजी, नीचे लिखे, ऐसा गुरुजी आज मेरे साथ पहली बर हुआ है, कि मुझे कोई परच्छाई दिखे है इसा है, क्यों गुरुजी? गुरुजी हमारे साधना का अन्तिम दिन है, जी, चलिए इनका अन्होव क्या है, पहले सुन लीजी गुरुजी, सारे नो यपोने दजबचे के आसपास की बात है, मैं सोय हुआ था, तो मैंने सपने में देखा कि मैं गुरुजी मंतर का चाप कर आँँ, और मैंने देखा कि कोई पर चाई, अजीब सी आवाजे कर रही है, वो आवाज करती भी एक तमसे अंदर आई, क्योंकि मैं में गदर बैठा चाप कर रहा था, और वो गेत खड़ीती फिर वांदर आई, अजीब अजीब सावाज कर लगी, मैं इक बार के लिए गुरुजी मंतर गया, ठटने गुरुजी फिर वो पताने अपरचाही कायब से होगी वो, तो इनको मैंने नीचे ये लिख कर भीजा, आपकी गुरुमंतर शिद्ध हो, शिद्ध है, जिसको सपने में देखे है, वो हमारे ही गुरुत है, क्योंकि मैंने जब इनका ये अनुहब सुना, तभी तुरंत मैं मैंने ध्यान पर बेटके, इनकी फोटो को सामने रखे, मैं अपने शक्तियों का आवान करके पता किया, फिर जाकि इनको ये बोला, कि आपका गुरुमंतर शिद्ध हो चुका है, गुरुदे भी इनको सपने में दर्सन दे रहे थे, तो ये नया सादक है, तो समझ नहीं प पात है, पहली बात है, मैंने इससे पिछले वीडियो में किया वला था, कि आपके मार्ग दर्शक सही होना चाहिए, चाहे आप जीवन की रास्ते में चलो, या आप साधना की रास्ते में चलो, आप सक्ति मार्ग में चलो, या भक्ति मार्ग में चलो, आपकी मार्ग दर्श अनुभवी और सच्चे होना चाहिए है तभी आपको सही रास्ता मिलेगा और आपको आसानी से जो आपकी परेशानी है साधना सेत्र में वो आसानी से आपको मिट जाएगा क्योंकि उनको अनुभव है आपके गुरु को अगर अनुभव होगा तो वो ही बता पायेंगे कि बेटा ये तरे को ये दिक्कत है तरे को ये कर ले ये इस जगा पे ऐसे करना चे वहां मत कर ये दिक्कत होगा साधना खंडित होगा उस चीजों को करने चे क्योंकि उनको बना लेता है एक बार, फिर शिश्य का कोई काम नहीं रहे जाता है, सब काम गुरु का होता है, गुरु जो आगया करेंगे, शिश्य उसका पालन करें, पहली भी आता है, दूसरी बात यह है, गुरु जिस दिशा में आपको ले जा रहे हैं, आपको उसी दिशा में चलते जा कि गुरु ही जानते हैं कि आप क्या कर सकते हूं कि आपको चाहिए और किस तरीके से आपको वो मिलेगा तो जैसे ही इन व्यक्ति ने आसानी से गुरु मंत्र शिद्धि किया दो ही कारण से आपको इस चीजों से सीखना चाहिए जहां पूरुन समर्पन हो भक्ति भाव हो वहाँ एकी बारी मे ही संभवे माता का मनाना कोई बड़ी बात नहीं है तो आपको ये सिख मिलता है इस वीडियो से कि आपको पूरुन समर्पन और भक्ति भाव होना अवश्यख है साधना सित्र में आगे बढ़ने के लिए और सही मायत दर्सक अत्यंद जरूरी होता है जे उगरालू